नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं एक अद्भुत चमत्कारी मंत्र लेकर के आई हूँ और ये मंत्र प्राचीन काल से चला आ रहा है। हम पूजा पाठ के बाद इस मंत्र को अवश्य बोलते हैं। तो जिन लोगों को पूजा पाठ का संपूर्ण फल प्राप्त नहीं हो रहा है तो हो सकता है कि पूजा पाठ के बाद वो इस प्रकार का क्षमा प्रार्थना मंत्र बोलना भूल जाते हो या फिर नहीं बोलते हो, इस कारण भी आपको पूजा का फल नहीं प्राप्त हो पाता है। दोस्तों, शास्त्र में ये नियम है कि देवता का आह्वान किया जाता है, फिर उनको विसर्जन किया जाता है। तो यदि ये सारे संपूर्ण विधान हम सभी को नहीं पता है या फिर जिनको नहीं पता है उनको मात्र ये मंत्र क्षमा प्रार्थना मंत्र के नाम से ये मंत्र जाना जाता है। तो यदि बोलते हैं तो आपकी पूजा में हुई त्रुटि जो है या फिर अपूर्ण पूजा हुई वो सारी पूर्ण हो जाती है। क्योंकि हम सभी जानते हैं कि परमात्मा दयालु हैं, वो भक्तों के क्षमा मांगने मात्र से ही उनकी पूजा पाठ को पूर्ण कर देते हैं और उनके ऊपर जो संकट है उसे टाल देते हैं या फिर जो कामना है उसे पूर्ण कर देते हैं। अब दोस्तों, शास्त्र की बात कहें तो शास्त्र में एक विधान है, एक नियम है कि यदि आप जो है मानसिक तौर पे पूजा कर रहे हैं या फिर शारीरिक चेष्टा के द्वारा पूजा कर रहे हैं, आप जैसी भी पूजा कर रहे हैं, पूजा में संपूर्ण ध्यान आपका ईश्वर की भक्ति में होना चाहिए, पूजा में होना चाहिए। तो उस पूजा में सबसे पहले, जैसा कि आप जानते हैं कि हम सबसे पहले देवता को आह्वान करते हैं। आह्वान का अर्थ हुआ बुलाना। जब आप किसी को बुलाएंगे तभी जाकर के आप जो है अपनी पूजा पाठ संपूर्ण कर सकते हैं। तो अब सोच रहे होंगे आपकी बुलाना किस प्रकार होता है। तो देखिए, जो बड़ी पूजा यज्ञ हवन होता है उसमें मंत्रोच्चारण के द्वारा हम देवता को बुलाते हैं, परंतु जो घर में साधारण सी पूजा होती है तो उसमें हम देवता को बस आंखें बंद करके उनका आह्वान करते हैं कि गणेश जी या फिर दुर्गा जी या राम जी, जिस देवता की आप पूजा करते हैं, आंखें बंद करके हे प्रभु मैं आपको स्नान कराने जा रही हूँ या जा रहा हूँ, आप मेरा स्नान ग्रहण करें, इस प्रकार बोला जाता है। मन ही मन हम उनको बुलाते हैं, उनका आह्वान करते हैं। तो ये हो गया आपका आह्वान। दूसरी चीज़ है कि जब आप उनको स्नान करा लेते हैं तो चंदन टीका यानी उनका श्रृंगार करते हैं। तो जिस तरह से आप श्रृंगार करें तो हनुमान जी का श्रृंगार जो है तो होता है सिंदूर और चमेली तेल से होता है। माँ दुर्गा को आप लाल चंदन, सिंदूर इत्यादि सामग्री से उनका श्रृंगार करते हैं, फूलों की माला पहनाते हैं। भगवान विष्णु को पीला चंदन, लड्डू गोपाल को भी पीला चंदन, पीले फूलों की माला, इस प्रकार से करके हम उनका श्रृंगार करते हैं। यानी स्नान के बाद श्रृंगार करते हैं, उसके बाद जो है हम उनको भोग लगाते हैं, धूप दीप अगरबत्ती सब कुछ जलाते हैं। लेकिन उसके बाद जब आप भगवान का की आरती करते हैं तो उनका माना जाता है कि हमने उनको बुलाया, उनकी पूजा पाठ, उनकी सेवा की। तो विसर्जन करना जो है बड़ी पूजा में होता है, प्रतिदिन की पूजा में विसर्जन करना आवश्यक नहीं होता है। परंतु हाँ, पूजा पाठ में हमें गलती जरूर होती है, कोई ना कोई हो सकता है कि हम अपने शरीर से कोई गलती ना कर लें, लेकिन जब हम मंत्र जपते हैं या फिर पूजा पाठ करते हैं तो अक्सर हमारा मन ही साथ नहीं देता है और वो भटकता रहता है। हम सोचते हैं भगवान में मन लगाना, लेकिन मन जो है इधर उधर भटकता है, तो वो भी एक प्रकार की गलती है। यानी कि कहा जाता है कि भगवान के प्रति समर्पित जो है शारीरिक, मानसिक और आर्थिक तीनों तरीके से होना चाहिए। तो आर्थिक तरीका ये होता है कि आप जो भगवान की पूजा पाठ की सामग्री अपने पैसे से खर्च करके लाते हैं तो वो आर्थिक तरीके से आप भगवान को समर्पित करते हैं। मानसिक यानी कि मन से, शारीरिक यानी कि शरीर से आप सेवा कर ही रहे हैं। तो जब आपका मन साथ नहीं देता है तो ये भी एक प्रकार की गलती है जो कि हमसे हो जाती है और बड़ी साधारण सी गलती है, ये सबसे हो जाती है। जैसे ही हम कोई जप करते हैं, पूजा करते हैं, मन में सोचते हैं भगवान को, लेकिन मन जो है चंचल है, सभी को पता है, और वो इधर उधर भटकता है। तो इन सारी गलतियों से भगवान को मतलब माफ़ी मांगने के लिए आपको संस्कृत का एक श्लोक है जो कि पूज, पूजा पाठ के बाद आपको अवश्य बोलना चाहिए। अब ये बात शास्त्र कहता है कि ये श्लोक मात्र बोल देने से आपकी पूजा में जो भी गलती हुई, जो भी अपूर्णता हुई, वो पूर्णता में बदल जाती है। तो देख लीजिए, श्लोक आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। आवाहनं न जानामि न जानामि विसर्जनम, पूजा चैव न जानामि क्षम्यसं परमेश्वरम। मंत्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं जनार्दनं, यत्पूजिता मया देव परिपूर्णं तदस्तु मे। तो दोस्तों ये मंत्र आपको बोल देना। हो सकता है, मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों को ये मंत्र याद भी होगा और वो बोलते भी होंगे, लेकिन जिनको याद नहीं है वो यहाँ स्क्रीन पे लिखा हुआ है, वहाँ से नोट करके लिख लें। एक हफ्ते बोलने के बाद ये मंत्र जो है आपको मौखिक रूप से याद हो जाएगा। और ये अब आप देख ही रहे हैं कि इसको बोलने में समय कहाँ लगता है, आंखें बंद करके भगवान का स्मरण कीजिए। अब इससे आपकी पूजा में जो भी कमी थी, फूल नहीं मिला और जल शुद्ध नहीं था, कुछ भी कारण हो सकता है, यानी कि बहुत से लोगों को गंगा जल डाल करके रात के जल से भगवान का पूजा, बहुत सारी गलतियां होती हैं जो होती हैं, तो सब कुछ जो है वह पूर्णता में बदल जाएगा मात्र इस मंत्र को जपने के। तो ये तो हो गया संस्कृत में। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि संस्कृत में नहीं पढ़ सकता या फिर नहीं पढ़ सकती, तो देखिए इसी का हिंदी अर्थ मैं यहाँ लिखी हूँ, इसको आप नोट कर लीजिए और इस हिंदी अर्थ को आप बोल दें। तो आवश्यक नहीं है कि जिस प्रकार ये क्रमशः लिखा हुआ है आप लिखे हुए को ही बोलें, लेकिन आप नोट कर लें, एक दो दिन बोलने के बाद आपको ये याद हो जाएगा। यदि आप मंत्र नहीं जानते हैं या फिर लिखा हुआ ये हिंदी मंत्र जो है उसको लिख लें, नहीं लिख सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते हैं, तो एक बार पूजा के बाद आप भगवान से इतना कहें कि हे भगवान, मैं आपको बुलाना भी नहीं जानती, आपको विसर्जन करना भी नहीं जानती, पूजा पाठ मंत्र जप कुछ भी मुझे नहीं आता है, मैं बिल्कुल निर्मल हृदय से आपको आपका पूजन कर रही हूँ, इसमें जो भी त्रुटि हुई, जो भी गलती हुई उसे क्षमा कर दें। इस प्रकार भी क्षमा प्रार्थना कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कोई शास्त्रीय नियम के अनुसार जब हम कोई काम करते हैं तो वो अधिक फलीभूत होता है। तो इसलिए मैंने हिंदी और संस्कृत दोनों चीज़ें आपको दी, जो भी आपको इसमें से उचित लगे आप ये लिखिए, लेकिन बोलिए ज़रूर प्रतिदिन की पूजा में। दोस्तों उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।